ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने कहा, फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी रहेगा। कृषि और श्रम सुधारों से श्रमिक, किसान, युवा और महिलाएं सशक्त होंगी। चुनाव आयोग ने मरवाही विधानसभा क्षेत्र के लिए उपचुनाव कार्यक्रम की घोषणा की। तीन नवंबर को होगा मतदान, दस नवंबर को की जाएगी वोटों की गिनती। राज्यपाल ने अधिसूचित क्षेत्रों में ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत में बदलने के दौरान जनजातियों के अधिकारों को सुरक्षित रखने के संबंध में अधिकारियों को एक सप्ताह में प्रतिवेदन प्रस्तुत करने के निर्देश दिए। और ओडीएफ प्लस की श्रेणी में छत्तीसगढ़ को देश में मिला दूसरा स्थान। महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती समारोहों के अवसर पर विशेष श्रृंखला में हम बुलेटिन का आरंभ बापू की बात से कर रहे हैं। अपने भाषण में महात्मा गांधी ने कहा था कि कर्म ही पूजा है।
तो पीछे हमारा भगवान कहाँ हम दिखे? तो हमारे कर्मों में ही दिखे। कर्म कैसे? कि कुछंद है, स्वच्छंद है, वो तो कोई कर्म नहीं है, उसका नाम कर्म कहा ही नहीं जाता है। कर्म तो एक ही है कि जो यज्ञवत है, यज्ञ समझकर कुछ कर्म करते हैं तो उसमें तो भगवान की स्थापना हम करते हैं अपने कर्म में।
अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि विपक्षी दलों की राजनीति केवल विरोध पर आधारित है। उत्तराखंड में नमामि गंगे मिशन के तहत छह बड़ी परियोजनाओं का शुभारंभ करने के बाद श्री मोदी ने कहा कि विपक्ष नहीं चाहता कि किसान इस देश में आजाद हों। किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी और कृषि उपज की सरकारी खरीद जारी रखने का भरोसा दिलाते हुए श्री मोदी ने कहा कि विपक्ष को लोगों के बीच झूठ फैलाने की आदत छोड़ देनी चाहिए।
एमएसपी लागू करने का काम स्वामीनाथन कमीशन की इच्छा के अनुसार हमारी ही सरकार ने किया। आज ये लोग एमएसपी पर ही किसानों में भ्रम फैला रहे हैं। देश में एमएसपी भी रहेगी और किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी भी रहेगी। लेकिन ये आजादी कुछ लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। इनकी काली कमाई का एक और जरिया समाप्त हो गया है, इसलिए इन्हें परेशानी है।
प्रधानमंत्री ने दोहराया कि बिचौलियों के खत्म होने के कारण काले धन की कमाई बंद होने की आशंका विपक्षी दलों को परेशान कर रही है। उन्होंने कहा कि तीन नए कृषि कानूनों का उद्देश्य किसानों को देश में कहीं भी अपनी उपज बेचने की आजादी देना है। इस बीच केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि कृषि उपज मंडी समितियां काम कर रही हैं और किसान मंडियों में अपनी उपज बेच रहे हैं। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों की उपज बेचने में असमर्थ होने के विपक्ष के आरोपों को खारिज करते हुए श्री जावड़ेकर ने कहा कि सरकार ने कई तरह के अनाज के न्यूनतम समर्थन मूल्य की पहले ही घोषणा कर दी है।
इस बीच संसद से पारित तीन कृषि सुधार विधेयकों के विरोध में आज प्रदेश कांग्रेस द्वारा राज्यपाल अनुसुईया उइके को ज्ञापन सौंपा गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मोहन मरकाम के नेतृत्व में कांग्रेस के एक प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल से मुलाकात की और उन्हें ज्ञापन सौंपा। इस प्रतिनिधिमंडल में सांसद फूलोदेवी नेताम, पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री टीएस सिंहदेव सहित अनेक जनप्रतिनिधि और कांग्रेस नेता शामिल थे। दूसरी ओर कांग्रेस द्वारा आज राजधानी में निकाले गए पैदल मार्च के संबंध में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने कहा कि इन विधेयकों में स्वामीनाथन समिति की सिफारिशों के मुताबिक प्रावधान किए जाने के बावजूद कांग्रेस अब झूठ की राजनीति करके किसानों को उकसाकर अराजकता फैलाने का काम कर रही है। केंद्रीय चुनाव आयोग ने प्रदेश के मरवाही विधानसभा क्षेत्र के लिए होने वाले उपचुनाव के लिए आज कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। चुनाव आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार मरवाही विधानसभा क्षेत्र में तीन नवंबर को मतदान होगा। वहीं दस नवंबर को मतों की गिनती की जाएगी। इस उपचुनाव के लिए नौ अक्टूबर को अधिसूचना जारी होगी, जिसके बाद सोलह अक्टूबर तक नामांकन पत्र दाखिल किए जा सकेंगे। सत्रह अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। वहीं उन्नीस अक्टूबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। इस बीच चुनाव तारीख की घोषणा के साथ ही गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में धारा एक सौ चवालीस लागू कर दी गई है। छत्तीसगढ़ के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने आज एक पत्रकारवार्ता के दौरान बताया कि कोरोना महामारी को देखते हुए मरवाही उपचुनाव के दौरान कोविड मापदंडों का पालन सुनिश्चित कराने के लिए राज्य और जिला स्तर पर नोडल अधिकारी की नियुक्ति की गई है।
जहां तक कोरोना महामारी का सवाल है तो राज्य स्तर पर state nodal officer health officer doctor Amar Singh Thakur इनकी नियुक्ति की गई है। ये निर्वाचन में नॉमिनेशन से लेकर के काउंटिंग तक जो भी कोविड नॉर्म्स है उसके अनुसार निर्देशों का पालन करते हुए ये सुनिश्चित कराएंगे कि कोविड नॉर्म्स के अनुसार ही इलेक्शन की संपूर्ण प्रक्रिया, चाहे वो नॉमिनेशन हो, ट्रेनिंग हो, मतदान और काउंटिंग के अलावा इलेक्शन कैंपेनिंग भी उसी से नियमों का पालन होगा। जिला स्तर पर डॉक्टर देवेंद्र पैकरा जो कि सीएमएचओ है और block nodal health officer doctor Sendram इनको नियुक्त किया गया है।
मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि उपचुनाव के दौरान सभी उम्मीदवारों को कोरोना महामारी के मद्देनजर निर्धारित मापदंडों का पालन करते हुए ही प्रचार करना होगा।
डोर टू डोर प्रचार के दौरान उम्मीदवार सहित केवल पांच व्यक्ति सुरक्षा कर्मियों को छोड़कर उपस्थित रह सकते हैं, यानी कि डोर टू डोर प्रचार पर कोई प्रतिबंध नहीं है। कोविड नॉर्म्स का पालन करते हुए अभ्यर्थी डोर टू डोर प्रचार कर सकते हैं। इसके अलावा रोड शो पर भी कोई प्रतिबंध नहीं है। रोड शो के लिए रैली में उपयोग किए जाने वाले अधिकतम वाहनों की संख्या पांच होगी और दो रैलियों के बीच में कम से कम आधे घंटे का अंतराल होना जरूरी है। सभी तरह की सभाएं जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा पूर्व में चिन्हांकित स्थानों पर ही किए जा सकेंगे।
वहीं प्रदेश के मरवाही और मध्यप्रदेश के अनूपपुर विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव के मद्देनजर आज अमरकंटक में अंतर्राज्यीय बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में सीमावर्ती जिलों में प्रशासनिक और पुलिस व्यवस्था में आपसी समन्वय बढ़ाने के लिए विभिन्न उपायों पर चर्चा की गई। बैठक में गौरेला पेंड्रा मरवाही और अनूपपुर जिले के कलेक्टर सहित वरिष्ठ प्रशासनिक तथा पुलिस अधिकारियों के अलावा वन विभाग के अधिकारी भी उपस्थित थे। इस बीच प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मोहन मरकाम ने मरवाही विधानसभा उपचुनाव के लिए निर्देश जारी किया है। उन्होंने मरवाही विधानसभा क्षेत्र में संगठन से जिनको जवाबदारी और प्रभार दिया गया है, उन्हें ही चुनाव क्षेत्र में जाने को कहा है। गौरतलब है कि प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और मरवाही सीट से विधायक अजीत जोगी के निधन के बाद ये सीट रिक्त हो गई थी। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने अधिसूचित क्षेत्र में ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत में परिवर्तन करने के संबंध में अधिकारियों को एक सप्ताह में प्रतिवेदन देने के निर्देश दिए हैं। राज्यपाल ने आज इस संबंध में राजभवन में समीक्षा बैठक ली। राज्यपाल ने कहा कि वे इस विषय में मुख्यमंत्री से भी चर्चा कर आवश्यक कार्रवाई करेंगी। उन्होंने नगरीय प्रशासन विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए कि अधिसूचित क्षेत्रों में ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत बनाते समय संविधान के प्रावधानों का पालन किया जाए ताकि जनजातियों के अधिकार सुरक्षित रह सकें। राज्यपाल ने कहा कि अंकार डोंडी, प्रेमनगर, नरहरपुर, बड़े बचेली ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत बनाए जाने के बाद उन ग्राम पंचायतों द्वारा दावा आपत्ति कर नगर पंचायत में शामिल न होकर ग्राम पंचायत में रहने का आग्रह किया गया है। राज्यपाल ने इस संबंध में अधिकारियों से उचित कार्रवाई कर एक सप्ताह के अंदर जानकारी देने को कहा है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। प्रदेश के रायपुर, बिलासपुर और सरगुजा जिले में लगाया गया एक सप्ताह का लॉकडाउन बीती मध्यरात्रि से खत्म हो गया है। इन तीनों जिलों में आज से सभी दुकानें, बाजार और अन्य व्यापारिक प्रतिष्ठान खुल गए हैं। रायपुर में अब रात आठ बजे तक ही दुकानों को खोलने की अनुमति रहेगी। वहीं बालोद जिले में भी जिला प्रशासन ने आगामी एक अक्टूबर से लॉकडाउन को खत्म करते हुए सभी व्यावसायिक दुकानों को रात आठ बजे तक खोलने की अनुमति दे दी है। इस बीच कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए राजधानी रायपुर में संचालित जागरूकता अभियान में कोरोना योद्धाओं का दल आज शहर के विभिन्न बाजारों में पहुंचा। इस दौरान इन लोगों ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए मास्क पहनने, निश्चित दूरी बनाए रखने और भीड़भाड़ में जाने से बचने की सलाह दी। साथ ही दुकानदारों को दुकान के बाहर रस्सी लगाकर सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करने के निर्देश दिए गए। कोरोना योद्धाओं के दल ने शहर के अलग अलग क्षेत्रों में संचालित कई सब्जी बाजारों का भी अवलोकन किया। वहीं Raipur collector doctor S Bharathidasan और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय यादव ने लोगों से अनावश्यक अपने घर से बाहर नहीं निकलने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि मास्क के बिना सड़कों पर निकलने वालों और गाड़ी चलाने वालों पर महामारी अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाएगी।
इधर अंबिकापुर नगर निगम क्षेत्र में लागू लॉकडाउन बीती रात से समाप्त हो गया है। आज से निगम क्षेत्र की सभी दुकानें रात सात बजे तक खोली जा सकेंगी। वहीं होटल, रेस्टोरेंट और चौपाटी रात आठ बजे तक खुली रहेंगी। अंबिकापुर नगर निगम आयुक्त हरीश मंडावी ने बताया कि आज उनतीस सितंबर को छोड़कर आने वाले प्रत्येक मंगलवार को सभी व्यावसायिक प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। वहीं सरगुजा जिले के पुलिस अधीक्षक कार्यालय में दो कर्मचारियों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद कार्यालय को सील कर दिया गया है। वहीं गांधीनगर थाने को कंटेनमेंट जोन घोषित किया गया है। एसपी कार्यालय को कंट्रोल रूम स्थानांतरित किया गया है। वहीं गांधीनगर थाना दूसरे थाने से संचालित होगा। इस बीच कोरिया जिले में कलेक्टर एसएन राठौर ने मनेन्द्रगढ़ क्षेत्र में कोरोना के बढ़ते संक्रमण की रोकथाम के लिए साप्ताहिक बुधवार बाजार और हाट को प्रतिबंधित कर दिया है। अन्य सभी स्थायी दुकानें साप्ताहिक अवकाश को छोड़कर शेष दिनों में खोली जा सकेंगी। वहीं दुर्ग रेंज के पुलिस महानिरीक्षक सहित आईजी कार्यालय में पदस्थ आठ कर्मचारियों की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजीटिव आई है। आईजी विवेकानंद सिन्हा ने लोगों से अपील की है कि पिछले एक सप्ताह के दौरान जिन्होंने इनसे मुलाकात की है, वे अपनी कोरोना जांच कराकर जरूरी सावधानी बरतें। उधर कवर्धा जिले के भोरमदेव रोड स्थित गोदना रिसोर्ट में भी कोरोना जांच की व्यवस्था की गई है। यहां रोजाना सुबह ग्यारह बजे से शाम पांच बजे तक कोरोना टेस्ट किया जाएगा। जांच के लिए पहले से पंजीयन कराना जरूरी होगा। महासमुंद जिले में लॉकडाउन का असर दिखने लगा है, जिसकी वजह से कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या में पहले की अपेक्षा गिरावट आई है। ओडीएफ प्लस की श्रेणी में छत्तीसगढ़ को देश में दूसरा स्थान मिला है। बीते आठ अगस्त से पंद्रह अगस्त के बीच चलाए गए गंदगी मुक्त अभियान में प्रदेश के बासठ गांव ओडीएफ प्लस घोषित किए गए हैं। इस उपलब्धि पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती के मौके पर स्वच्छ भारत दिवस आयोजित होने वाले आभासी कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ को राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार ऑनलाइन दिया जाएगा। गौरतलब है कि बीते एक अप्रैल से स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण की शुरूआत की गई है। इसके तहत केंद्र सरकार ने ओडीएफ का स्थायित्व सहित ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन पर कार्य करने के लिए सभी गांवों के लिए आठ मापदंड निर्धारित किए हैं। इस बीच ग्रामीण और पंचायत विकास मंत्री टीएस सिंहदेव ने कहा है कि प्रदेश में स्वच्छता के लिए मुहिम आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की राज्य, जिला, विकासखंड और गांव की टीम सहित ग्रामीणों को इस उपलब्धि पर बधाई दी है। केंद्र सरकार के आंतरिक सुरक्षा सलाहकार के विजय कुमार के नेतृत्व में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल महानिदेशालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से कल मुलाकात की। मुलाकात के दौरान छत्तीसगढ़ राज्य में माओवाद समस्या की स्थिति और नियंत्रण के संबंध में चर्चा की गई। इस अवसर पर प्रदेश के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव सुब्रत साहू तथा केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक एपी महेश्वरी सहित पुलिस के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। इस बीच आंतरिक सुरक्षा सलाहकार के विजय कुमार ने आज सुकमा जिले का दौरा किया। इस दौरान वे भेज्जी भी गए, जहां उन्होंने सुरक्षा बल के जवानों से मुलाकात की। वहीं खबर मिली है कि आज सुकमा जिले में सीआरपीएफ के जवानों ने गश्त के दौरान तेमेलवाड़ा और चिंता गुफा के बीच माओवादियों द्वारा लगाया गया एक विस्फोटक बरामद किया, जिसे मौके पर ही विस्फोट कर नष्ट कर दिया गया।
राज्य सरकार ने कोरिया जिले के खाड़ा जलाशय के क्षतिग्रस्त होने के कारण ग्रामीणों की फसल को हुए नुकसान के एवज में मुआवजा राशि जारी की है। जिला कलेक्टर एसएन राठौर ने इस संबंध में राजस्व विभाग को ग्रामीणों की फसल को हुए नुकसान के आकलन करने के निर्देश दिए थे। आकलन के बाद करीब सत्तर ग्रामीणों को मुआवजा राशि दी गई है। महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती के उपलक्ष्य में वर्ष भर चले कार्यक्रम की श्रृंखला की कड़ी के रूप में कल आकाशवाणी केन्द्र रायपुर द्वारा एक विशेष कार्यक्रम प्रसारित किया जाएगा। इसके अंतर्गत वरिष्ठ पत्रकार, गांधीविद और विश्लेषक शशांक शर्मा से ली गई भेंटवार्ता का प्रसारण कल सुबह साढ़े दस बजे से होगा। इस कार्यक्रम को छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केन्द्र रिले करेंगे। अंबिकापुर पुलिस ने सट्टा खिलाने के आरोप में तीन सटोरियों को गिरफ्तार किया है। बताया जाता है कि इन आरोपियों ने करीब पचास लाख रुपए का सट्टा दांव पर लगाया था। इनमें से एक आरोपी हरिद्वार का है, जो किराए के मकान में रह रहा था। वहीं दो अन्य आरोपी स्थानीय हैं। पुलिस ने इनके पास से तीन लाख रुपए नकद समेत मोबाइल फोन और टीवी सेट जब्त किया है। इस मामले में दो अन्य आरोपियों की तलाश की जा रही है। इधर कोरिया जिले की पुलिस ने भी कुड़ेली में दो आरोपियों को डेढ़ लाख की सट्टा पट्टी और बीस हजार रूपए नकद राशि के साथ गिरफ्तार किया है। इनके पास से दो मोबाइल फोन भी जब्त किए गए हैं। कुछ खबरें संक्षिप्त में सुन लीजिए। जशपुर के पूर्व विधायक लुइस बेक का निधन हो गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उनके निधन पर दुख व्यक्त करते हुए दिवंगत आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना की है। छत्तीसगढ़ तृतीय शासकीय कर्मचारी संघ ने आज पुरानी पेंशन योजना बहाल करने सहित छह सूत्रीय मांगों को लेकर कबीरधाम जिला प्रशासन को ज्ञापन सौंपा है। कोंडागांव जिले में ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक के पदों पर भर्ती की प्रावीण्य सूची जारी कर दी गई है। उम्मीदवार दावा आपत्ति तीस सितंबर से सात अक्टूबर तक विभाग की वेबसाइट पर ईमेल के माध्यम से भेज सकते हैं। राजनांदगांव जिले में शहीद भगत सिंह की जयंती पर युवाओं ने रक्तदान किया। साथ ही गुरुद्वारे के पास स्थापित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनके योगदान का स्मरण भी किया। गरियाबंद पुलिस ने राजिम में आज गांजे की तस्करी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर इनके पास से करीब 270 किलो गांजा बरामद किया है, जिसकी कीमत लगभग 27 लाख रूपए बताई जाती है। जांजगीर चांपा जिले के नवागढ़ क्षेत्र में पोड़ी गांव में करंट लगने से एक किसान की मौत हो गई। राजनांदगांव में निजी स्कूलों द्वारा ली जा रही फीस के विरोध में छत्तीसगढ़ छात्र पालक संघ के बैनर तले आज शहर के पालकों ने सांकेतिक भूख हड़ताल की। और कबीरधाम जिले के मगरदा गांव में राष्ट्रीय पोषण माह के तहत विभिन्न जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। और अब पेश है बापू का प्रिय भजन।
वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे। पर दुखे।
उपकार करे तो ये मन अभिमान ना आने रे।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने कहा, फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी रहेगा। कृषि और श्रम सुधारों से श्रमिक, किसान, युवा और महिलाएं सशक्त होंगी। चुनाव आयोग ने मरवाही विधानसभा क्षेत्र के लिए उपचुनाव कार्यक्रम की घोषणा की। तीन नवंबर को होगा मतदान, दस नवंबर को की जाएगी वोटों की गिनती। राज्यपाल ने अधिसूचित क्षेत्रों में ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत में बदलने के दौरान जनजातियों के अधिकारों को सुरक्षित रखने के संबंध में अधिकारियों को एक सप्ताह में प्रतिवेदन प्रस्तुत करने के दिए निर्देश। और ओडीएफ प्लस की श्रेणी में छत्तीसगढ़ को देश में मिला दूसरा स्थान। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।